नमस्कार दोस्तों, Pegasus Spyware का जो पुरा मामला था, उसके बारे में तो I'm sure आपने सुना होगा, उसको जान लिया होगा, लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही important कदम लिया जा रहा है West Bengal के दोरा, देखें यह जो पुरा मुद्दा है वो center versus state काफी तक आपको देखने को मिलेगा, तो है और यहाँ पर किस प्रकार के actions लिये जा सकते हैं, वो हमें यहाँ पर जानना जरूरी हो जाएगा, तो काफी कुछ जानने को है, मैं आपको बताऊंगा, इसके बारे में सब कुछ detail से, चली आगे बढ़ते हैं, अगर आप UPSC की त्यारी कर रहे हैं, तो इसके बारे में स जो Pegasus Spyware का पुरा मामला था, जिसमें आपने देखा होगा, कि इसराइल की company है, एक NSO group, उनके द्वारा ये particular software बनाया गया था, ये basically क्या करता है, कि जो phone है, उसके अंदर enter कर जाता है, और इसमें ऐसा भी नहीं है कि कोई आपको virus पर click करना होगा, कुछ करना होगा, तब enter करेगा, it is simply just no click, जो है, इसको कहते हैं, और simply अगर आपको एक missed call भी दे दिया जाएगा, तो भी ये enter कर सकता है, और इसके माध्यम से, जो भी ये करना चाह रहा है, वो surveillance कर सकता है phone का, आप क्या बातचीत कर रहे हो, किस तरह के messages भेज रहे हो, तो इसको लेकर अभी जो malware का इस्तमाल किया गया है, इसको लेकर जो ममता बनर जी है, उन्होंने कहा कि हम यहाँ पर एक inquiry बठाएंगे, जिसमें दो member का commission होगा, उसमें आप देख सकते हो, एक तो जो former Supreme Court के justice है, मदन भी लोकूर, और Calcutta High Court के justice है, former जोतिर मैं भटाचार है, इन दोनों का ये पुरा commission है, जिसको lead किया जा रहा है, ऑविस्सी बात है, जो Supreme Court के justice है, मदन भी लोकूर उनके द्वारा, और इनका main यही काम होगा, कि जो breach of privacy है, जो opposition leader के उपर, या फिर journalist के उपर, जिस प्रकार से ये सारी चीज़ें की गई है, उसके अंदर inquiry करे, उसमें देखे, कि exactly हुआ क्या किया, मतलब West Bengal government इसको लेकर क्या कह रही है, मतलब उनका क्या reason है, जिसकी वज़े से ये commission बैठाए गया है, देखे, सबसे पहले तो ये बात है कि एक बहुती बड़ा massive political row erupt हो गया है, मतलब especially जो center government में BJP की सरकार है, और जो राज सरकारों में जो opposition parties की सरकार है, जैसे कि West Bengal में ममतलब energy, दोनों के बीच में आपको पता ही है, पिछले काफी समय से कुछ ना कुछ problems देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर उनके पास भी एक मौका मिल गया है कि इस तरह का commission है, उसको बैठाय जाए और यहाँ पर देखा जाए कि exactly चीजें चल क्या रही थी, और आप सुन सके, जो microphone हो गया और camera हो गया, उसके उपर हमने tape लगा दिया है, और राजी सरकार का यह कहना है कि हमने यह commission इसलिए बैठाई है, विकॉज ऐसा करने से यहाँ पर जो लोगों के अंदर जो public order है, वो breakdown हो सकता है, जो police forces हैं, जो security services हैं, राजी के अंदर, West Bengal के अंदर, public का, especially journalist का, यहाँ पर उसका उलंगन किया गया है, उसको देखते वे हमने यह commission बैठाया है, और साथी साथ जो judiciary है, वहाँ पर भी जो उनका rights हैं, कि impartial तरीके से वो चीजों को जाच कर सकें, देख सकें, यह सारी चीजों को देखते वे हमने यह inquiry है, उसको बैठाई है, तो आप एक report submit करो, और बताओ कि यह पुरा मामला है क्या, मतलब कि किस तरह से यह भारत में आया, कौन इसको करवा रहा था, तो यह commission इसको establish करेगा, next question यह आता है, कि यह तो राजसरकार के द्वारा किया गया है, इनके पास क्या power होती है, यह commission के पास क्या power होगी, जिसके तह इस तरह की inquiry setup कर सकती है, तो यह provision है, आपको ध्यान रखना है, कि यह कानून के तहट यह पुरा inquiry बैठाय गया, ऐसा नहीं है कि राजसरकार ने simply एक बोल दिया कि यह inquiry होना चाहिए तो होगा, यह proper एक act है 1952 का, इसके तहट इस commission के पास power मिलती है as a civil court, मतलब यह commission जो है, व देश भर में कोई भी person को समन किया जा सकता है, यह commission के पास power होगी, कि उनसे यहाँ पर बुलाया जा सके, अगर suppose कोई दिल्ली में कोई वेक्ती बैठा हो, तो उनको यह लोग बोल सकते हैं कि आप कलकता में आईए और हमें इस चीज के बारे में बताइए, या फिर यह commission यह भी कह सकता है कि आपके पास यह document है, आप submit करो, हम उसको देखना चाहते हैं, तो इस तरह से इनके पास power होती है, जिसके तहट यह पूरा investigation करेंगे, लेकिन यहाँ पर एक और आपके मन में सवाल आना चाहिए, कि देखो यह जो spyware का पूरा pegasus का मामला है, यह तो actual में अग कि inquiry setup कर सकते हैं, लेकिन राजे सरकार जब यह inquiry setup करती है, तो उनके पास वही power होता है, जो state से related subject हैं, ऐसा नहीं है कि जो union से related subject हैं, उनके उपर वो लोग inquiry बैठा सकते हैं, लेकिन एक और चीज़ इसके अंदर ध्यान देने वाला है, कि central government और state government में से सबसे पहले कौन वो inquiry setup करता है, अगर suppose मैं कहता हूँ for example के तौर पर, अगर ये वाला Pegasus के ओपर central government पहले setup कर देती ये पूरी inquiry, तो यहाँ पर राजे सरकार उसके ओपर inquiry setup नहीं कर सकती थी, यह जो कानून है न, Act of 1942, इसके तहट यहाँ पर central government अगर पहले कर दी inquiry setup तो राजे सरकार inquiry setup नहीं कर सकती थी, उसको central government से permission लेना परता, और जहिर सी बात है central government permission क्यों देती, नहीं देती, लेकिन एक और चीज है, अगर यहाँ पर राजे सरकार ये inquiry setup की है, तो क्या central government भी इसके ओपर setup कर सकती है, कल कर सकती है, अगर central government को लगेगा कि इसका scope एक राजी में नहीं, ये तो बाक कुछ inquiry setup कर दिया, वो तो देखने वाली बात होगी, बठायोब की ये setup कैसे होता है, क्यों होता है, तो ये आपको अच्छे से ध्यान में आ गया होगा, अगर हम पहले क्या इस तरह का कोई commission हुआ है, तो बिलकुल मैं आपको एक example बताता हूँ, 2002 में आपको याद होगा, ग DT, Nanavati और AH Mehta, ये दो member की commission basically इसलिए setup किया गया था, कि Godra train जो burning हुआ था, इसको लेकर यहाँ पर inquiry बैठ सके, मतलब कि यहाँ पर क्या exactly, जो पुरा riots start हुआ था, आपको पता है, गुजरात के अंदर, 2002 में, उसके just पहले ये वाला incident हुआ था, जो कि एक काफी बड़ा factor ब जिसमें commission ने आगे चलकर state government को clean shit दे दिया था, लेकिन आगे क्या होता है कि लालू प्रसाद यादो, उस समय जब railway minister थे, अंडर UPA government, 2004 की बात है, जब UPA सरकार आ गई थी, तो उन्होंने भी इसी subject पर, same जो Godra train burning है, उसी subject पर यहाँ पर एक और inquiry बठा दिया था, और ये कह अगे बनर्जी commission, अंडर Supreme Court judge, U.C. बनर्जी, लेकिन आगे चलकर क्या होता है, गुजरात High Court ने इसको squash कर दिया, कहा कि ये illegal है, ये बनर्जी commission यहाँ पर नहीं बैठ सकता है, क्योंकि दोनों का same यहाँ पर power हो अगर है, तो इस तरह से अब interpretation के उपर भी depend करता है, अगर आपके मन में question आना चाहिए, कि ये जो commission है, इनके पास कौन से चीज को लेकर subject के उपर power होगा, तो थोड़ा सा और मैं आपको बताना चाहता हूँ, 1952 आ जो act है, उसमें clearly लिखा हुआ है, कि central government जब को inquiry बैठाती है, तो वो तीनों subject के उपर, आपको बता है, schedule 7 में तीन subject है that is union list, state list और concurrent list, तो union government तो तीनों के उपर यहाँ पर set up कर सकती है inquiry, और जो state government है, वो सिर्फ concurrent list और state list के उपर inquiry set up कर सकती है, और जो Pegasus वाला inquiry वाला मामला है, उसको राजय सरकार ने ये कहा है, कि ये public order और public entries से related मामला है, जो कि state list के अंदर आता है, इसलिए हमारे पास power है कि हम इस तरह की commission set up कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बता तो इसको challenge भी किया जा सकता है, basically central government ये भी कह सकती है, कि Pegasus का पुरा मामला तो communication से related है, that is telegraph, telephone, wireless, broadcasting, ये सारी चीज़ें अगर आप देखोगे तो ये union list के अंदर आता है, तो maybe central government आगे चलकर इसको challenge भी कर सकता है, कि देखिए, ये वाला पुरा जो मामला है, Pegasus, Piber का मामला, ये central government, union list के अंदर आएगा, इसलिए West Bengal के द्वारा ये commission set up करना, वो illegal भी हो सकता है, ये just मैं guess कर रहा हूँ, क्योंकि इस तरह की चीज़ें सामने, experts के दौरा बताई जा रही है, लेकिन last में, जाने से पहले, सब कोई इस तरह की inquiry की report आती है, अगर सपोज central government के दौरा किया गया है, तो उसको parliament में पेश किया जाता है, अगर राजय सरकार के दौरा किया जाता है, तो वहां की legislative assembly में किया जाता है, लेकिन bound नहीं है, अगर ये 6 मैने के बाद report आएगी, तो राजय सरकार के ऊपर boundation नहीं ह तो वो लोग public नहीं करते हैं, अगर उनके favor में जाती है, तो उसको public कर दिया जाता है, ये थोड़ा सा problem है, अक्सर आपको देखने को मिलेगा इस तरह के जब भी inquiry बैठती है, और ये binding भी नहीं है, मतलब ये जो inquiry है, अगर वो कोई suggestion देती है, कहती है कि ऐसा ऐसा करना चाह तो court इसको as evidence के तोर पर देख सकती है, मतलब वहाँ पर दिया जा सकता है report को कि देखिए, इस तरह की inquiry बठाई गई थी, उसमें ये findings सामने निकल कर आई है, I hope कि आपको सब कुछ clear हो गया होगा, ये जो भी कुछ चल रहा है, लेकिन BJP ने इसको लेकर hit out किया है ममताब energy प अगर असे भी मिल रहा है, लेट सीखी क्या होता है बटाई हो कि इस पूरे वीडियो में आपको चीजे जाने को मिल गए होगी, जाने से पहले एक बहुत interesting question आपके लिए, क्या बता सकते हो कि हमारे समविधान के आतहर पर constitution of India हमारे राज्यों को किस प्रकार की guarantee देता है, इसमें से जो चार चीज़ आपको बताना है, कौन सी guarantee हमारे राज्यों को state governments को यहाँ पर दी गई है, इसका जो right answer है आपको पताई है, यह मेरे Instagram पर तो आपको मिले गाई, वहाँ पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, Telegram से भी ले सकते हैं, इसका सही उत्तर, मैं कई सार आपको download करें, studyico.com पर जाएए, बहुत ही affordable rates पर सारे courses आपको महाँ पर मिल जाएंगे, I hope कि यह वीडियो आपको पसंद आए होगा, मिलता है आप से next time till then, thank you very much, see you soon.